ये हमारा Exercise 1.3 का Question No. 2 है, जिसमें कि कह रहा है prove that three plus two root five is irrational. मतलब हमें प्रूव करना है कि three plus two root five जो है ये एक इरेशनल है। तो चलिए इसका Solution करते हैं। तो चलिए इसका हम Solution करते हैं। तो यहाँ पर हम पहले क्या करेंगे कि three plus two root five, ये जो three plus two root five है इसको हम रेशनल मान लेंगे। पहले हम यही करते हैं, तो हम इसको रेशनल मान लेते हैं। तो रेशनल क्या होता है हमारा, p by q के फॉर्म में होता है, जहाँ q not is equal to zero होता है। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं three plus two root five बराबर क्या लिख सकते हैं, p by Q लिख सकते हैं, जहाँ पर p और q जो है ये को प्राइम नंबर है। क्या है हमारा, को प्राइम है। P और Q जो है हमारा को प्राइम नंबर है। अब हम क्या करते हैं कि रूट फाइव को यहीं पर रहने देते हैं, रूट फाइव को यहीं पर रहने देते हैं, इसको हम यहीं पर रह-, रहने देंगे इसी साइड, और बाकी ये जो है इसको इसके साथ में जो जो है इसको इधर ले, लेकर चले जाते हैं। तो पहले हम किसको लेकर जाएंगे, तो पहले हम थ्री को इस साइड लेकर जाएंगे, यानी कि two root five is equal to क्या हो जाएगा, p by Q. इधर थ्री क्या चीज़ में है, प्लस में, तो इधर थ्री क्या चीज़ में आ जाएगा, माइनस थ्री। अब हमारा थ्री तो आ गया, लेकिन यहाँ पर अभी भी क्या है हमारा टू है। अब हम टू को भी इस साइड में ले, ले जाएंगे, या पहले हम इसको पहले सिंप्लीफाई कर लेंगे। थ्री बाई वन हो गया p by Q, तो यहाँ पर हमारा एलसीएम क्या आ जाएगा, क्यू, यहाँ पर हमारा आ जाएगा पी और यहाँ थ्री क्यू, ये हमारा आ गया, बराबर क्या हो जाएगा टू रूट फाइव। अब हमारा यहाँ से हम टू को, इस टू को हम हटा देते हैं, तो यहाँ पर टू मल्टीप्लाई में है तो इधर क्या चीज़ में आएगा, डिवाइड में आ जाएगा, यानी कि p minus three Q by Q, यहाँ टू मल्टीप्लाई में था डिवाइड में आ जाएगा, यानी क्यू मल्टीप्लाई विथ टू, और इधर क्या बच गया हमारा केवल रूट फाइव। तो यहाँ पर हमारा p minus three Q divided by Q into two बराबर रूट फाइव आ गया। तो यहाँ पर हमने क्या माना था, p और q जो है को प्राइम नंबर प्लस इंटीजर दोनों थे, तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, इंटीजर, मैं इसको लिख रहा हूँ इंटीजर माइनस p क्या है हमारा इंटीजर है, तो इंटीजर माइनस थ्री और q भी क्या है हमारा इंटीजर है, अपॉन इंटीजर p है तो p का इंटीजर लिख दिए माइनस थ्री इंटू इंटीजर, और नीचे क्या है, q भी क्या है, इंटीजर है, इंटीजर इंटू टू। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि integer minus three into integer divided by integer, जब हम इंटीजर में से इंटीजर को घटाते हैं तो क्या आता है, हमारा इंटीजर ही आएगा। जब हम इंटीजर में से इंटीजर को जब सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमारा ये क्या आ जाएगा, ऊपर में क्या आ जाएगा, हमारा इंटीजर ही आएगा। और हमारा नीचे टू इंटीजर को किसी भी कांस्टेंट नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, हमारा इंटीजर ही आएगा। अब हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा ये जो इक्वेशन आया था ये क्या आ गया, integer upon integer, integer upon integer है। अब हम यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जब हम, हम जानते हैं कि जब हम इंटीजर को किसी भी इंटीजर से डिवाइड करते हैं तो हमारा क्या आता है, इंटीजर ही आता है। या फिर ये जो इक्वेशन आया है हमारा, ये इक्वेशन क्या हो जाएगा हमारा, ये इंटीजर अपॉन इंटीजर क्या हो जाएगा हमारा, इंटीजर अपॉन इंटीजर क्या हो जाएगा हमारा, rational number. Integer upon integer क्या हो जाएगा हमारा, रेशनल नंबर हो जाएगा। तो यहाँ से जो हमारा एजम्पशन था, यहाँ, यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, रूट फाइव को क्या लिख सकते हैं, रेशनल नंबर। रूट फाइव को क्या लिख सकते हैं, रेशनल नंबर। लेकिन हम जानते हैं, लेकिन हम क्या जानते हैं, we know that root five is irrational number. Root five क्या है, इरेशनल नंबर है। हमने पिछले क्वेश्चन में सॉल्व भी किया है कि रूट फाइव जो है इरेशनल है। तो ये हमारा यहाँ पर रेशनल क्यों आ गया, root five is equal to rational, ये हमने अभी निकाला। तो ये हमारा रेशनल क्यों आ गया, क्योंकि जो हमारा एजम्पशन था, जो हमने यहाँ पर माने थे कि let three plus two root five is rational, यही हमारा जो माने थे ये गलत था, इसीलिए जो है रूट फाइव बराबर यहाँ पर हमारा रेशनल नंबर आ गया। जैसे लेकिन हम पिछले भी क्वेश्चन में सॉल्व कर चुके हैं कि रूट फाइव जो है इरेशनल नंबर है। So our assumption is wrong. हमारा जो एजम्पशन था, हमारा जो माने थे वो क्या हो गया, हमारा गलत हो गया। इसीलिए जो है क्या माने थे हम कि यहाँ पर क्या माने थे, three plus two five two root five is rational. हम ये गलत माने थे तो हमारा क्या आ जाएगा, three plus two root five is irrational. ये हमारा प्रूव्ड हो गया।